दोस्तों लीला नाइडू 1954 में मिस इंडिया बनी थी और उसी साल वोग मैगजीन में उनका नाम आया था as one of the top 10 most beautiful women in the world. 6 साल बाद रिशिकेश मुकर जी ने उन्हें और बलराथ साहनी को लेके एक फिल्म बनाई थी अनुराथा. ये कहान ही एक बड़े घड की लड़की की है जो एक डॉक्टर से प्यार करती है जो गाओं में मरीजों की सेवा करना चाहता है और वो अपने आशो आराम छोड़के क्या गाओं की जिंदगी में एड़्जस्ट कर पाती है इसी पे बेस्ट है कहान। ये फिल्म उन बहुती रेर फिल्मों में से है जिसमें म्यूजिक दिया था पंडित रवी शंकर ने इस फिल्म को नैशनल अवर्ड मिला था फर बेस्ट फीचर फिल्म और 1961 के बर्लीन फिल्म फेस्टिवल में ये फिल्म नॉमिनेटेड हुई थी फो दी गोल्डन बीर बॉलिवुड के ऐसे और ट्रिवियास जानने के लिए देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल अनिंदेलाव्स नॉरूस